हाय स्टूडेंट, आज हम ब्लड प्रेशर के बारे में डिस्कस करेंगे कि ब्लड प्रेशर जो है वो होता क्या है। देखो, ब्लड जो है वो हमारी जो ब्लड वेसल्स होती हैं जिसके अंदर ये फ्लो करता है ब्लड वेसल्स, तो उसके अंदर जो है वो ये एक प्रेशर जो है वो एग्जर्ट करता है ना। जो ये जैसे हमारी ये वेसल्स है तो यहाँ पे जो ब्लड फ्लो कर रहा है तो ये साथ में क्या करता है, ये जो वॉल्स होती हैं हमारी ब्लड वेसल्स की जो वॉल होती हैं इसके ऊपर जो है एक प्रेशर एग्जर्ट करता है and that pressure is called blood pressure. उसको हम ब्लड प्रेशर जो बोलते हैं और शॉर्ट फॉर्म इसको हम बीपी बोल देते हैं ना, ब्लड प्रेशर जो है उसको बोल देते हैं। अब ये ब्लड प्रेशर जो होता है ये आर्टरीज में ज़्यादा होता है, ठीक है। जो आर्टरीज होती हैं उसमें ब्लड प्रेशर जो है वो ज़्यादा होता है, हाई होता है। और जो वेन्स होती हैं हमारी शिराएँ जिसको हम बोलते हैं, उसमें ये बीपी जो होता है वो लो होता है ना, कम होता है ये वेन्स में, आर्टरीज में जो वो ज़्यादा होता है, इसका फ्लो जो होता है, इसका जो प्रेशर होता है वो आर्टरीज में जो वो ज़्यादा होता है। अब देखो यहाँ पे मैंने आ, एक चीज़ बताई थी आपको पहले भी कि हमारा जो हार्ट होता है उसमें कितने चार चैम्बर होते हैं ना, चार चैम्बर होते हैं। ये ऊपर वाले इनको हमने क्या बोला था, ऑरिकल बोलते हैं इनको ना। ये ऑरिकल थे लेफ्ट और राइट है ना, वेंट्रिकल ये लेफ्ट है और ये राइट है, और ये वेंट्रिकल आपका लेफ्ट है और ये आपका वेंट्रिकल राइट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जब वेंट्रिकल हमारा कॉन्ट्रैक्ट होता है, ऐसे इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट होगा ये, तो ये ब्लड को ऊपर जो है वो भेज देता है डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में यहाँ से, और यहाँ से ये भेज देता है आपके लंग्स को। तो जब हमारे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो that pressure is called systolic pressure, ठीक है। उस प्रेशर को हम क्या बोलते हैं, Systolic प्रेशर जो बोलते हैं। जब हमारे वेंट्रिकल जो है वो क्या होते हैं, Systolic प्रेशर, जब वेंट्रिकल हमारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो उसको हम Systolic प्रेशर जो है वो बोलते हैं। और जब वेंट्रिकल हमारे रिलैक्स होते हैं, वेंट्रिकल जब रिलैक्स हो जाते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद रिलैक्सेशन में आ जाते हैं, that pressure is called diastolic pressure. उस प्रेशर को हम डायस्टोलिक प्रेशर जो वो बोलते हैं। और ये नॉर्मल जो होता है Systolic And Diastolic pressure जो होता है नॉर्मल, Systolic प्रेशर जो नॉर्मल होता है that is 120 mm mercury होता है, और डायस्टोलिक प्रेशर जो होता है that is 80 mm mercury होता है। तो इसलिए नॉर्मल जो हमारा ब्लड प्रेशर होना चाहिए that is 120 upon 80 mm mercury जो है वो होना चाहिए। नॉर्मल बीपी जो है हमारा, इसको हम बोलते हैं। और जब ये ज़्यादा हो जाता है, बीपी जब हमारा हाई हो जाता है, वो क्यों होता है, that is the due to the constriction of this blood vessels, है ना। कंस्ट्रिक्शन हो जाती है इसमें, कंस्ट्रिक्शन ऑफ ब्लड वेसल्स। ये ब्लड वेसल्स जो हमारी कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, सिकुड़ने लग जाती हैं, तो इसके कारण हमारा बीपी जो वो हाई हो जाता है और इसको हम बोलते हैं हाइपरटेंशन, है ना, हाइपर टेंशन जो है वो इसको हम बोलते हैं। और कई बार यहाँ पे क्या हो जाता है, आ, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ये जो हमारी आर्टरियोल्स होते हैं, आर्टरियोल्स जो होती हैं, आर्टरीज के बाद जो वो डिवाइड होती हैं छोटी छोटी वेसल्स में, उसको हम आर्ट्रियोल्स बोलते हैं। तो कई बार ये आर्ट्रियल जो है वो रप्चर भी हो जाती हैं, टूट जाती हैं और यहाँ से कई बार ब्लीडिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये होता है हमारा जब बीपी जो है वो हाई हो जाता है, बहुत ज़्यादा ये अगर बढ़ जाता है, जिसको हम हाइपरटेंशन जो है वो बोलते हैं। अब यहाँ पे देखो, इसको जो मापने का हमारे पास जो डॉक्टर के पास होता है इंस्ट्रूमेंट, उसको हम बोलते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर, है ना, स्फिग्मोमैनोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर जो वो होता है। और जो डॉक्टर अपने यहाँ कान पे लगाते हैं और उसको हमारी हार्ट बीट को सुनते हैं, उसको हम बोलते हैं स्टेथोस्कोप, है ना, स्टेथोस्कोप, है ना। तो स्टेथोस्कोप तो आपने देखा ही होगा, डॉक्टर नॉर्मल तौर पर अपने गले में डाल के रखते हैं, ये वाला जो होता है वो, ये वाला जो होता है ना, ये गले में डाल के रखते हैं डॉक्टर, और यहाँ से जो है वो हार्ट बीट हमारी सुनते हैं, यहाँ से इसको कान में लगा कर सुनते हैं। तो ये स्टेथोस्कोप है। और स्फिग्मोमैनोमीटर आपने देखा होगा, ये, ये इससे हम अपना बीपी वगैरह जो है वो मापते हैं ना। तो ये इसका पफ होता है, इसको हम यहाँ पे बांधते हैं बाजू के साथ और इसे हम फिर प्रेशर जो है वो बनाते हैं ना, या और यहाँ पे वो प्रेशर जो है वो शो जो है वो हो जाता है, ठीक है। तो इसमें मरकरी जो है वो डाला होता है हमने आ, इसको मापने के लिए, बीपी को मापने के लिए, ठीक है। तो होप है कि आपको ये वीडियो ब्लड प्रेशर से रिलेटेड जो है वो ज़रूर क्लियर हुई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.